हेलो फ्रेंड्स, आज हम घर पर ही बिना तंदूर के बनाने जा रहे हैं ये पनीर टिक्का रैप। इसके लिए मैंने यहाँ पे पनीर, प्याज, शिमला मिर्च और थोड़ा सा टमाटर को काट लिया है। मैरिनेशन के लिए बाउल में यहाँ पे हम दो कप दही ले लेंगे और सबसे पहले इसके अंदर हम डालेंगे काली मिर्च, लेमन जूस, भुना हुआ जीरा पाउडर, chat masala पाउडर, kala namak, kasoori methi. कलर के लिए यहाँ पे हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा बेसन हमने पहले ही भून के रख लिया था, तो इसको अब हम यहाँ पे डाल देते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा सफ़ेद नमक। अब इस तेल को हम गैस पे थोड़ा गरम कर लेते हैं जब तक कि इसमें से अच्छे से धुआँ नहीं निकल जाता। अब ये देखिए फ्रेंड्स, धुआँ निकल रहा है। इसको थोड़ा थोड़ा करके हम अपने मैरिनेशन में डालेंगे और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाएंगे जब तक कि ये दही में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती हैं। अब ये सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। मैंने यहाँ पे कलर के लिए थोड़ा सा और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, आप अपने हिसाब से इसे कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब ये हमारा बिल्कुल मैरिनेशन बनके तैयार है। अब जितनी भी चीज़ें पनीर, प्याज, capsicum हमने काट के रखा था, उन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर बाउल में डाल देंगे और इनको हम आराम आराम से अच्छे तरीके से मिला लेंगे। इस बात का ध्यान रखना है कि इसको हम बहुत ही हल्के हाथों से मिलाएं ताकि जो हमारा पनीर है वो बिल्कुल भी टूटे नहीं। अब इसको यहाँ मैंने आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया है। आधे घंटे बाद यहाँ मैंने नॉनस्टिक की कढ़ाई लेकर सारी चीज़ों को इस पे प्लेस कर दिया था। प्लीज़ आप नॉनस्टिक की कढ़ाई ही यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो ये आपके तवे पे चिपक भी सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से सभी चीज़ें सिक गई हैं। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और हमारा ये पनीर टिक्का यहाँ पे रेडी हो चुका है। इसकी खुशबू तो बहुत अच्छी आ ही रही है फ्रेंड्स, और ये दिखने में देखिए कितना अच्छा लग रहा है। क्योंकि यहाँ हम पनीर टिक्का रैप बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने एक रैप ले लिया है, इस पे थोड़ी सी हरी चटनी लगा ली है और यहाँ पे हम अपना पनीर टिक्का प्लेस कर देते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स टिक्के वाली रैप की फील भी लानी है तो लच्छे वाला प्याज भी ऊपर से ज़रूरी है, तो वो मैंने पहले से ही काट के रख लिया था। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब अपने रैप को यहाँ पे हम फोल्ड कर लेते हैं और ये आपका पनीर टिक्का रैप बिल्कुल तैयार है। दिखने में तो ज़बरदस्त है ही, खाने में भी ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay, bye.